Hello friends, welcome back to my channel. मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर जाली वाला डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ, जो कि बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी है। कोई भी इसको बना सकता है फ्रेंड्स, और बनके बहुत ही सुंदर आता है। और इस डिज़ाइन को हम अपने मफलर में, फ्रॉक में या फिर स्वेटर में, किसी भी कार्डिगन में डाल सकते हैं, फुल स्वेटर में डाल सकते हैं, बेबी कार्डिगन में, ब्लैंकेट में, किसी में भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें अगर आपको अच्छी लगती है तो। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने फंदे का हिसाब लगाए तो इस डिज़ाइन को डालने के लिए हमने दो से गुणा होने वाले फंदे लेने हैं। दो फंदे दो फंदे दो फंदे दो फंदे ऐसे करके, और एक फंदा लास्ट में एक्स्ट्रा लेना है। तो मैंने यहाँ पे डाले हैं ट्वेंटी सेवन फंदे, छब्बीस फंदे मैंने दो से गुणा करके लिए हैं और एक फंदा एक्स्ट्रा लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट होगा ये सीधी तरफ़ से। यहाँ पे मैंने एज ए बॉर्डर छोटा सा ये दो लाइनें लगाई है, उल्टी लगाई है, और अब स्टार्ट करते हैं इसको सीधी तरफ़ से। फ़र्स्ट रो इसकी स्टार्ट होगी। पहला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, धागा अपनी तरफ़ लेके आएँगे, ये देखिए, और इसमें इस तरह से जाली डालेंगे। ये देखिए जाली डाली और दो फंदे ये, इन दोनों को एक साथ इकट्ठा बुनेंगे ऐसे। फिर से देखिए जाली इस तरह से धागा लपेटेंगे ऐसे, देखिए आगे है, हाँ अपनी तरफ हमारे धागा है, ऐसे जाली लगाएँगे और दो फंदे इकट्ठा बुनेंगे उल्टा। फिर से धागा इस तरह से लपेटेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा इसमें लपेटेंगे, दो फंदे उल्टे। ये देखिए इसी तरह इस तरह से फिर धागा लपेटेंगे इस तरह से और दो फंदे उल्टे। तो फ्रेंड्स यही हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। एक जाली डालेंगे और दो फंदों को एक साथ इकट्ठा बुनेंगे। एक जाली डालेंगे, दो फंदों को उल्टा एक साथ इकट्ठा बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से जाली डाली, दो फंदे एक साथ उल्टे बुने, फिर से जाली डालेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, फिर से जाली बनाए डालेंगे और दो फंदे उल्टे। इस तरह से धागा लपेटेंगे और दो फंदे एक साथ उल्टे बनाएँगे। धागा लपेटेंगे, जाली डालेंगे और दो फंदे उल्टे, बनाएँगे। ये देखिए, यहाँ पे एज का फंदा है, इसको हम सीधा बना लेंगे। ये देखिए, ये हमारी फ़र्स्ट रो कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स। अब यहाँ पे उल्टी तरफ़ से सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बना देंगे इस तरह से। जो जाली वाला फंदा है उसको भी और दूसरा भी उल्टी तरफ़ से इसकी सभी रो उल्टी ही बनेगी। ये देखिए, इस तरह से सभी फंदों को हम उल्टा बना लेंगे। ये सेकंड रो है फ्रेंड्स। सभी फंदे हम उल्टा उल्टा बना लेंगे इस तरह से। ये देखिए, और एज का फंदा उल्टा ही बनाएँगे उल्टी तरफ़ से। ये देखिए, यहाँ पे हमारी टू रो कंप्लीट होगी। ये फोर रो का हमारा पैटर्न है। ये देखिए, दो रो बन गई है। अब हम तीसरी रो देखिए कैसे बनाएँगे। पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे। पहले हमने यहाँ पे जाली डाल दी थी, अब हम इस फंदे को उल्टा बना लेंगे। पैटर्न सेम रहेगा लेकिन जगह बदलेंगे। एक फंदा उल्टा बनाया, फिर धागा लपेटेंगे और इन दो फंदों को एक साथ उल्टा बनेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम फिर वही रिपीट करते जाएँगे, दो फंदे उल्टे जाली डाल के, फिर जाली डाली, दो फंदे उल्टे। यहाँ से इससे हमारे जो जाली की जगह है वो चेंज हो जाएगी पैटर्न की, और थोड़ा तिरछे में पैटर्न हमारा बन के आएगा फ्रेंड्स। ये देखिए, जाली डाल के दो फंदे उल्टे बनेगी हमारी सेम वैसे ही पैटर्न जैसे हमने फ़र्स्ट रो में बनाया था, बस थोड़ा सा इसका जगह हम चेंज करेंगे। ऐसे जाली डाली, दो फंदे उल्टे, जाली डाली, दो फंदे उल्टे, जाली डाल के दो फंदे उल्टे, फिर से जाली डालेंगे और दो फंदे उल्टे। ये देखिए यहाँ पे, और उल्टी तरफ़ से फ्रेंड्स ये रो हमारी पूरी उल्टी ही बनेगी, फोर्थ रो। ये देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं फोर रो को रिपीट करके हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से बन के आएगा। ये देखिए कितना सुंदर और कितना प्रीटी बन के आया है नेट वाला। किसी भी प्रोजेक्ट में हम इसको डाल सकते हैं। ये देखिए बहुत ही सुंदर बन के आया है और बहुत ही आसान है बनाना, कोई भी इसको बना सकता है। ये राइट साइड से है और ये देखिए लेफ्ट साइड से इस तरह से है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगे और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। और चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो को वॉच करने के लिए थैंक यू. मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।